नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका ट्राय सीटी प्रोपर्टी गुरू में और मैं प्रप शरन सिंग वापिस आएक नए प्रोजेक्ट रवी एक कैम वीडियो के साथ आज का गाज जो हमारा प्रोजेक्ट ऱहोगा ओमेक्स असलिस्ट्या ग्रैंड और इस प्रोजेक्ट में जो आज मैं आप लेगों का लिए जाओ क्या हूं कि अगर आप लोगों कि प्लैनिंग है प्रोपर्टी में इन्वेस्ट करने की नए घर लेने की अगर आपलोगों का थोड़ा सा मूड इस ताइप का आपका तेस्ट इस ताइप का है आप नियूग एक डिया जहां पर बहुत रष्ट ना हो और जो आपार्चमेंट्स ना हो यहां पे लुग जाए अपर लोगों को जहां विल्डिंग ने दाया गले में ही कोई फ्लैट न को यह वीडियो कम्प्लीट एंड तक देखनी है सब्सक्राइब करने से पहले आप लोगों को मैं एक चोटी सी रिक्वेस्ट चाहता हूं कि अगर आप लोगों अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गैज डोंट फॉर्गेट टो सब्सक्राइब इस चैनल वि कि इसी चीज को खास अमने ध्यान में रखके ही यह शूट कर रहे हैं आज कि अगर आपकी प्रोपर्टी इंवेस्टमेंट का कोई भी प्लैन मन रहे है और वह प्लैनिंग आपकी है एक प्रोपर ग्रीन एरिया एक शांत इलाका आप देखना चाहते हैं जिसमें बहुत अपार्टमेंट्स ना हो तो यह सबसे बेस्ट एरिया है और जो अंदर फ्लैट साइज और जो डिजाइन ही होगी फ्लैट की गाइस उसके लिए आपको पूरी वीडियो देखनी पड़ेगा एंट तक तब ही आपको पता चलेगा क्या है तो गाइस चलते हैं अंदर अंद अपर आउटसाइड में आती है तो हमें यहां पर थोड़ा सा कार्स को लाइक बारिश में यहां कुछ भी कवर करना पड़ता है तो यह चीज है पर वहारी वेकल्स की सेक्योर्टी और उसकी सेफटी के पॉइंट अवी से भी काफी बेस्त है तो गैज चलते हैं लोग अभ निस्तना अच्छ साः Сп 小ण हैंगल appreciate pem supports अधर, और इहां पर इनतर यहां पर आपलोग डेख सकते कि जैसा अई अपर यहां पर आप देख रहा है यह यह दुट आपर ऍेधड है यह यहां पर अथ हैं यह शुट नहीं यह एंगल अगल एरए और इनिंग एरिया वह सारा कर सकते हैं इसको अकोडिंग तो आड लाइफ श्टाईल अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर एक सिंपल प्लेइन हमर पस एक पुलीट लोबी मिली है जिसको हम अच्छे परबस के अपरिडिंगल भी चेंज कर सकते हैं कैसे लिचमेल अपर साथ द्रोइंग अरिया इंग अपर लींग अरिया के साथ महांनी यहां बालकनी के साथ यहां पर पिवी ची डोर लेके और यह काफी अच्छा भी है गाई अगर यह अगर फेसिंग के लोग बात करें तो बालकनी के अंदर हमें यहां पे एक बहुत ही अच्छा व्यू मिल रहा है और बालकनी के जो आप लोग स्पेस देख सकते हैं वीड तो और इसके लेंथ काफी अच्छी डिजाइन की और जो सबसे बेस्टीज मैंने अपसे जो स्टार्टिंग में कहा था कि यह प्रजेक्ट क्यों खास है और वीडियो को एंड तक जरूर देखे यह इसलिए काता कि इस आप लोग देख सकते हैं यहां पर जो हमें यहां पर व्यू मिल रहा है बहुत ही अल्टीमेट मिल रहा दिएसर्व एपनी खी ड़ैने के लिए अगर हम बात करते हैं तो यह पोग IT जहीं अज्ज है यह था हमारा बाल कोशनी जो हमें यह भील्कोनी आगे कीचन के साथ करेंगे यह कि यह रोग अगे डूसरे बैड्रूंन के साथ आपको प्लाइगे तो काई इक है यह ठीमारी लिविंग अरिया की बालकनी और इसके साथ ही अगर हम लोग स्टार्ट करते हैं भी रूम का टूर तो यह हमारा है बेड्रून नंबर वन जो हमें यहां पर मिल रहा है काफी अच्छा एक प्रॉपर साइज हमें यहां पर मिल रहा है यहां पर भी हमें यह जो बालकनी मिल रही हो बिलकुल यहां पर उसी साइज उसी सब चीज के साथ यहां पर है और यहां पर जो हमें स्पेस मिल रही थी वो काफी स्पेशियस है और यह जो बालकनी हमारी थी वो बिलकुल उसी बैड जो हमारा लिविंग एरिया था गाइस व तो आप लुक देख सकते हैं यहां पर काफी स्पेशियस है अच्छी स्पेश प्रोवाइड हो रही है यहां पर हमें वेल यूटिलाइज किया है स्पेश को तो यह काफी अच्छा हमें आप प्रोविजन मिल रहा है ताक कि हमारे गेस्ट पीस को एज गेस्ट वाद बातरूं में यूज कर सकते हैं तो चलते हैं अब हमारे नेक्स बैटरूम के तरफ यह हमारा बैटरूम नमबर टू है गाइस काफी स्पेस इसमें भी अच्छा एक स्पेस का प्रोविजन हमें मिल रहा है और यहां पर आपने देखना यह चीज जो मैं दिखाने जा रहा है यह काफी यहां पर काइस स्पेश है आप देख सकते हैं कि यहां पर यह जो स्पेस यूटलाइस की गई आप लोग देख सकते हैं कि बहुत अच्छे तरीके के साथ नॉर्मली फ्लैट्स के अंदर यह स्पेस वेस्ट जाती है बट इसको भी ऐसा एक वेंटिलेशन के परपस से यहां पर डिजाइन किया गया जो कि काफी अच्छी लगी मुझे यह था हमारा बैटरूम ना टू और इसके साथ हम लोग अब जाते हैं हमारा फाइनली मास्टर बैटरूम की तरफ तो यह है हमारा मास्टर बैटरूम और यहां पर हमें जो स्पेस मिल रही है आगें गाइस यहां पर भी काफी अच्छी स्पेस मिल यहां पर हमाया रहे पास चो अंडर मिल रहे कनेक्टिंग बातरूम आप लोग एक लगार देख सकते हैं कि स्पेस यहां पर काफी अच्छी तरह में अच्छी पेस मिलिया और बातरूम में एक नगा पास वेंटिलेशन के लिए यह विंडू बना हुई है जिससे कि हमें प्रोपर एक नेचरल लाइटनिंग आती रहे, आप यहां से फ्रेश एर भी आ सकती है, यह काफी अच्छा एक प्रोवीजन है यहां पे So guys, master bedroom का ही है हमारा connected bathroom तो इसके साथ ही हमें यहां पे connected balcony मिल रही है आप लोग देख सकते हैं काफी spacious है, काफी अच्छे space के साथ यहां पे design किया गए इसको So guys, यह हमने bedroom number two की बात की थी, उसमें जो हमारे पास वो space utilize की थी, ऐसा balcony के तरह वो यह space थी काफी अच्छी थी और यहां पे आप लोग देख सकते हैं कि हर space को proper balcony में utilize किया था कि हमारे कोई भी space waste न जाए और यहां पे भी आप लोग देख सकते हैं कि यहां पे बालकनी के जो connectivity है वो हमारी यूज की गए kitchen की connectivity के साथ यहां पे हमारे पास washing machine के लिए भी area अच्छा provided है यह था हमारा master bedroom और इसके बाद हम लोग डिरेक्टी चलते हैं की तरफ तो कैज जो kitchen की connectivity वो भी हमारा जो ड्रॉइंग अरिया सा उसके साथ ही है यह है हमारी kitchen और kitchen में यहां पर आप लोग देख सेथे एक parallel kitchen डिजाइन मिल रहा है जिसमें हमारे पास काफी अच्छा वैल फढ़नी है यहां पर हमें kitchen में भी बालकनी का उप्शन मिल रहा है जो बालकनी हमने में दिखाए थी यह क्नेक्टिविटी में हमें मिल रही है और तो यह था हमारा इस फ्लैट का केच्छन जो हमें यहां मिल रहा है और आप लगो को पसंद आया और complete टूर पसंद आया यहां पर जो सबसे बेस जीए जो लगी वो यह थी कि जो हमारा ड्रोइंग एरिया कम living एरिया है complete यह घम्बाइन था गंबाईन होने की वज़े से क्य कि अगर देख सकते हैं कि वारा जो बैडरूम नंबर वन था और जो हमारा यहां पर बादरूम था और जो बैडरूम नंबर टू और मास्टर बैडरूम प्लस यह कीचन सब एक ही कनेक्टिविटी के साथ हमें यहां पर मिल रहा है तो गाइज यह जो प्रोवीजन होता है यह अगर एक फैमिली इसमें रह रह रहे है तो सबकी कनेक्टिविटी एक सेंट्रलाइस पोजीशन से ही आती है आपने शाम को रात को आपने डीनर के लिए बैठना है सूबे ब्रेकफास्स केल बैठना है तो सामने ही कीचन है साथ में ही सारे रूम से आप एजली यहां बैठ पुट करो हम आपको जवाब देंगे तो गाइस और जाने से पहले गाइस जिनों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज कैंड़ी नीचे सब्सक्राइब क्लिक कीजी और साथ में बैल एकन बटन को जरूर दबाए ताकि मेरी इन फीचर जितने भी प् सब्सक्राइब करें और तब तक के लिए गाइस मैं मिलता हूं आपको एक नहीं वीडियो एक नहीं प्रोजेक्ट के साथ नमस्कार बाए